नमस्ते, मैं चंद्रशेखर आप सभी को मैं अपने चैनल diligent academy में स्वागत करता हूं। हम लोग बिहार एसएससी के लिए एक मैथ का सीरीज स्टार्ट किए थे, जिसमें हम लोग प्रत्येक दिन बिहार एसएससी में आए हुए मैथ का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करते हैं। चलिए आज उस सीरीज में हम लोग आगे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको सबसे पहले लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है ए एक कार्य पूरा करने में बी से 50% अधिक समय लेता है। यदि दोनों एक साथ कार्य करते हैं तो उन्हें कार्य पूरा करने में 18 दिन लगते हैं। तदनुसार यदि बी अकेले ही कार्य करे तो कितना दिनों में कार्य पूरा करेगा। हमें क्या निकालना है कि बी अकेले उसी काम को अगर करेगा तो कितना समय लगेगा, हमें उस समय को निकालना है। तो देखिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, हमें क्वेश्चन में दिया है कि ए कार्य पूरा करने में बी से 50% अधिक समय लेता है, तो हम यहां से समय का रेशियो निकालेंगे। सबसे पहले हम समय का रेशियो निकालेंगे। सबसे पहले हम समय का रेशियो निकालेंगे। अब देखिए यहां कौन है, ए और बी है। ए और बी के बीच हम समय का रेशियो निकालेंगे। हमें क्वेश्चन में दिया है कि ए जो है कार्य पूरा करने में बी से 50% अधिक समय ले रहा है। तो देखिए बी जो है अगर दो यूनिट समय ले रहा होगा, बी जो है दो यूनिट समय ले रहा होगा, तो दो यूनिट का अगर हम 50% निकालेंगे कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। यानी दो से एक ज्यादा लेगा, यानी ये कितना समय लेगा, ए जो है तीन यूनिट का समय लेगा। अब देखिए हमें समय का रेशियो पता चल गया, तो हम यहाँ से इफिशियंसी यानी क्षमता का रेशियो निकाल सकते हैं। हम यहाँ से अगर क्षमता का रेशियो निकालेंगे तो क्षमता का रेशियो क्या हो जाएगा, समय का रेशियो का अपोजिट हो जाएगा, यानी क्षमता का रेशियो हो जाएगा टू is to three. अब देखिए दोनों का हमें इफिशियंसी पता चल गया और हमें क्वेश्चन में दिया है कि दोनों अगर एक साथ काम कर रहे हैं तो काम जो है अठारह दिन में समाप्त हो रहा है। तो हम यहाँ से कुल काम यानी टोटल वर्क निकाल सकते हैं। हम यहाँ से कुल काम कैसे निकालेंगे, हम यहाँ से कुल काम कैसे निकालेंगे, इफिशियंसी के दोनों के इफिशियंसी से अगर हम समय में गुना करेंगे तो हमारा टोटल वर्क निकल के आ जाएगा। अब देखिए ए का इफिशियंसी कितना है दो यूनिट और बी का इफिशियंसी कितना है तीन यूनिट। दोनों एक साथ मिलकर काम करेंगे तो इफिशियंसी कितना हो जाएगा पांच यूनिट। अब देखिए पांच यूनिट की इफिशियंसी के साथ दोनों मिलकर अगर काम कर रहे हैं तो काम जो है अठारह दिन में समाप्त हो रहा है, यानी यहाँ से हमारा टोटल वर्क निकल के आ जाएगा। टोटल वर्क कितना होगा, हम अठारह में अगर पांच से गुना करेंगे तो ये कितना हो जाएगा नब्बे यूनिट। टोटल वर्क हमारा निकल के आ गया नब्बे यूनिट। और हमसे पूछ क्या रहा है कि अगर उसी काम को बी अकेले करे, उसी काम को अगर बी अकेले करे तो कितना समय लगेगा। अब देखिए बी का इफिशियंसी कितना है तीन यूनिट और काम टोटल कितना है हमारा नब्बे यूनिट। अगर नब्बे यूनिट काम बी जो है तीन यूनिट के इफिशियंसी के साथ करेगा तो कितना समय लग जाएगा, यहाँ से हमारा समय निकल के आ जाएगा तीस दिन। यानी बी उस काम को अगर अकेले करेगा तो कितना समय लग जाएगा, तीस दिन का समय लग जाएगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है एक पिता की उम्र मां की उम्र से सात वर्ष अधिक है और मां इस समय अपनी पुत्री की उम्र की तीन गुनी है। इस समय पुत्री की उम्र दस वर्ष है, तदनुसार पुत्री के जन्म के समय पिता की उम्र कितनी थी। हमें क्या निकालना है, पुत्री के जन्म के समय पिता का उम्र निकालना है। तो देखिए हम सबसे पहले क्या करते हैं, सबसे पहले हमें जो है पुत्री का उम्र दिया हुआ है, हमें जो है पुत्री का उम्र दिया हुआ है कितना, वर्तमान में जो है पुत, पुत्री का उम्र कितना है, दस वर्ष है। वर्तमान में पुत्री का उम्र कितना है, दस वर्ष है। तो हम वर्तमान में माँ का उम्र निकाल सकते हैं। हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि माँ का जो उम्र है पुत्री का उम्र का क्या है, तीन गुना है, यानी वर्तमान में पुत्री के उम्र के तीन गुना है, तो ये कितना हो जाएगा, दस गुने तीन, यानी वर्तमान में माँ का उम्र कितना हो जाएगा, माँ का उम्र हो जाएगा तीस वर्ष। वर्तमान में माँ का उम्र कितना हो जाएगा, तीस वर्ष हो जाएगा। अब देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि पिता की उम्र जो है माँ की उम्र से सात वर्ष अधिक है, तो पिता का उम्र कितना हो जाएगा, पिता का जो उम्र हो जाएगा, माँ का उम्र कितना है तीस वर्ष, तीस में अगर हम सात ऐड करेंगे तो पिता का उम्र निकल के आ जाएगा, पिता का उम्र कितना हो जाएगा, सैंतीस वर्ष हो जाएगा। पिता का उम्र कितना हो जाएगा, सैंतीस वर्ष। अब देखिए हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है कि पुत्री के जन्म के समय पिता की उम्र कितनी थी। हमें जो है पुत्री के जन्म के समय निकालना है। देखिए पिता का उम्र वर्तमान में कितना है, सैंतीस वर्ष है, और पुत्री का उम्र कितना है, दस वर्ष, यानी दस वर्ष पहले जो है पुत्री का जन्म हुआ था, यानी पुत्री के जन्म के समय पिता का उम्र क्या हो जाएगा, हम इस सैंतीस वर्ष में से दस वर्ष माइनस करेंगे, हमारा आंसर क्या निकल के आ जाएगा, सत्ताईस वर्ष। हमारा आंसर क्या निकल के आ जाएगा, सत्ताईस वर्ष। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया 960 मीटर लंबी एक ट्रेन 360 किलोमीटर पर घंटा की रफ्तार से चल रही है, वह समान दिशा में छिहत्तर मीटर पर सेकंड की रफ्तार से दौड़ रहे व्यक्ति को कितने समय में पार करेगी। देखिए जब भी कोई ट्रेन किसी व्यक्ति को पार करती है, किसी खंभे को पार करती है, तो उस केस में ट्रेन अपनी लंबाई के बराबर दूरी चलती है। अब देखिए हमें ट्रेन का स्पीड दिया हुआ है और व्यक्ति का स्पीड दिया हुआ है, दोनों जो है एक ही दिशा में चल रहे हैं, तो हम रिलेटिव स्पीड निकाल लें। रिलेटिव स्पीड निकाल के और हमें जो है ट्रेन की लंबाई दिया हुआ है, ट्रेन जब व्यक्ति को पार करेगी तो अपने लंबाई के बराबर दूरी चलेगी, यानी ट्रेन जो है 960 मीटर की दूरी चलेगी जब व्यक्ति को पार करेगी। तो हम रिलेटिव स्पीड निकाल के और इस दूरी में अगर हम भाग देंगे तो हमारा समय निकल के आ जाएगा कि उस व्यक्ति को ट्रेन जो है कितना समय में पार कर लेगी। तो देखिए हमें सबसे पहले क्या निकालना पड़ेगा, रिलेटिव स्पीड निकालना पड़ेगा। अब देखिए ट्रेन का जो हमें स्पीड दिया हुआ है वो किलोमीटर पर घंटा में दिया हुआ है और व्यक्ति का स्पीड हमें क्या दिया हुआ है, मीटर पर सेकंड में दिया हुआ है। तो हमें सबसे पहले ट्रेन की स्पीड को भी मीटर पर सेकंड में चेंज करना पड़ेगा। अब देखिए ट्रेन का हमें स्पीड क्या दिया हुआ है, 360 किलोमीटर पर घंटा। हम इसे मीटर पर सेकंड में चेंज करेंगे तो हमें इसमें क्या करना पड़ेगा, पाँच बटा अठारह से गुना करना पड़ेगा। पाँच बटा अठारह से गुना करेंगे तो हम अठारह से तीन सौ साठ को काटेंगे, ये कितने बार में जाएगा, बीस बार में। बीस में हम पाँच से गुना करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, सौ। सौ मीटर पर सेकेंड हमारा ट्रेन का स्पीड निकल के आ गया। और व्यक्ति का स्पीड हमें क्या दिया हुआ है, व्यक्ति का स्पीड दिया हुआ है छिहत्तर मीटर पर सेकेंड। दोनों जो है समान दिशा में चल रहे हैं, तो हम यहाँ अगर रिलेटिव स्पीड निकालेंगे, हम यहाँ अगर रिलेटिव स्पीड निकालेंगे तो हमारा रिलेटिव स्पीड क्या हो जाएगा, दोनों का स्पीड माइनस हो जाएगा। ट्रेन का स्पीड क्या है, सौ मीटर, सौ मीटर पर सेकेंड, और व्यक्ति का स्पीड क्या है, छिहत्तर मीटर पर सेकेंड। व्यक्ति का स्पीड क्या है, छिहत्तर मीटर पर सेकेंड। अब देखिए सौ में से छिहत्तर माइनस करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, चौबीस metre per second. Relative speed हमारा क्या निकल के आ गया, चौबीस मीटर पर सेकेंड। और हमें दूरी क्या दिया हुआ है, नौ सौ साठ मीटर, यानी ट्रेन की लंबाई हमें दिया हुआ है। और व्यक्ति को जब ट्रेन पार करेगी तो अपने लंबाई के बराबर ही दूरी चलेगी। तो देखिए हम यहाँ से समय निकालेंगे, हम यहाँ से समय निकालेंगे तो दूरी में, दूरी कितना है नौ सौ साठ मीटर, दूरी कितना है नौ सौ साठ मीटर में हम अगर भाग देंगे स्पीड से, रिलेटिव स्पीड से, तो हमारा समय निकल के आ जाएगा। अब देखिए छियानवे को अगर हम चौबीस से काटेंगे तो चौबीस चौका क्या होता है, छियानवे होता है, यानी ये कितने बार में जाएगा, चालीस बार में। ये कितने बार में जाएगा, चालीस बार में, यानी यहाँ से हमारा समय क्या निकल के आ गया, चालीस सेकेंड। उस व्यक्ति को जो है ट्रेन चालीस सेकंड में पार कर लेगी। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, चालीस सेकंड। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, इनमें कुल पचासी प्रतिशत मत पड़े, इनमें से पांच प्रतिशत मतों को अवैध घोषित किया गया, एक उम्मीदवार को वैध मतों के अस्सी प्रतिशत मत मिले जो सत्रह हजार चार सौ बयालीस मत थे। इस चुनाव में मतदाताओं की कुल संख्या ज्ञात कीजिए। हमें क्या निकालना, मतदाताओं की कुल संख्या निकालना है। तो देखिए हमने मान लिया कि मतदाताओं की कुल संख्या एक है, हमने मान लिया कि मतदाताओं की कुल संख्या क्या है, एक है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया है कि चुनाव में जो है पचासी प्रतिशत मत पड़े, तो इस एक्स का पचासी प्रतिशत जो है मत चुनाव में पड़े, जिसमें से हमें क्या दिया हुआ है कि पांच प्रतिशत मत जो है अवैध घोषित हो गए। तो देखिए वैध मत कितना हो गया, पंचानवे प्रतिशत, हम इसका पंचानवे प्रतिशत निकालेंगे। उसके बाद हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ कि एक उम्मीदवार को वैध मतों का अस्सी प्रतिशत मत प्राप्त हुआ, यानी इसका हम अस्सी प्रतिशत निकालेंगे, इसका हम अस्सी प्रतिशत निकालेंगे, ये किसके बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा सत्रह हजार चार सौ बयालीस के बराबर, ये हो जाएगा सत्रह हजार चार सौ बयालीस के बराबर हो जाएगा। अब देखिए यहां से अगर हम इसे बीस से काटेंगे तो ये बीस से चार बार में जाएगा, ये बीस से पांच बार में जाएगा। अब देखिए हम इसे काट सकते हैं और हम इसे अगर सत्रह से काटेंगे, हम इसे अगर सत्रह से काटेंगे तो ये सत्रह से, ये पाँच से कटेगा हमारा कितने बार में, सत्रह बार में, पाँच से सत्रह बार में कटेगा। और ये पाँच से हमारा कितने बार में कटेगा, ये पाँच से बीस बार में कटेगा। अब देखिए और हम क्या काट सकते हैं, हम इस पाँच से इसे काट सकते हैं उन्नीस बार में, अब देखिए हम इसे अगर सत्रह से काटेंगे, हम इसे अगर सत्रह से काटेंगे तो देखिए ये सत्रह से कितने बार में जाएगा, ये सत्रह से एक बार में जाएगा जीरो, सत्रह दूना चौंतीस, हाथ में दस, सत्रह छः का एक सौ दो। अब देखिए हम इसे और काट सकते हैं, हम इसे अगर उन्नीस से काटें, हम इसे अगर उन्नीस से काटेंगे तो ये उन्नीस से कितने बार में जाएगा, उन्नीस से पाँच बार में जाएगा, उन्नीस पचे पंचानवे, उन्नीस पचे पंचानवे, हाथ में कितना जाएगा सात छिहत्तर, उन्नीस चौका क्या हो जाएगा छिहत्तर हो जाएगा। अब देखिए हम इसे अगर चार से काटेंगे, हम एक बार यहाँ से लिख लेते हैं, ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x गुने ऊपर क्या बच गया x गुने चार, और हम यहाँ से क्रॉस गुना कर लेते हैं, हम यहाँ से क्रॉस गुना कर लेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा चौवन गुने चौवन गुने बीस गुने सौ हो जाएगा। अब देखिए हम इसे अगर चार से काटेंगे बीस को, ये चार से पाँच बार में चला जाएगा, चार से पाँच बार में चला जाएगा। हम गुना करेंगे अगर चौवन में पाँच से गुना करेंगे तो ये कितना हो जाएगा बीस के जीरो, हाथ में दो, पच्चीस दो सत्ताईस और दो जीरो यहाँ से आ जाएगा। यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, एक्स इक्वल टू हमारा निकल के आ गया सत्ताईस हजार। यानी चुनाव में टोटल जो है मतदाता की संख्या क्या होगा, सत्ताईस हजार होगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया यदि एक व्यक्ति सोनपुर मेले में दो घोड़े प्रत्येक चौदह हजार रुपए में बेचता है, एक पर उसे पंद्रह प्रतिशत लाभ होता है परंतु दूसरे पंद्रह प्रतिशत हानि पर बेचता है, तदनुसार पूरे व्यापार में उसे कितना प्रतिशत लाभ या हानि हुई। हमें क्या निकालना है, पूरे व्यापार में लाभ या हानि प्रतिशत निकालना है। तो देखिए एक कंसेप्ट को समझते हैं कि जब भी कोई दो वस्तु का, जब भी कोई दो वस्तु का अगर क्रय मूल्य बराबर हो, क्रय मूल्य अगर बराबर हो और एक वस्तु को एक्स प्रतिशत लाभ पे बेचा जाए और एक वस्तु को एक्स प्रतिशत हानि पे बेचा जाए, तो क्रय मूल्य बराबर होने के केस में ना व्यापार में लाभ होगा और ना हानि होगा। और जब कभी दो वस्तु का विक्रय मूल्य बराबर हो, जब कभी दो वस्तु का विक्रय मूल्य बराबर हो और एक वस्तु को एक्स प्रतिशत लाभ पे बेचा जाए और एक वस्तु को एक्स प्रतिशत हानि पे बेचा जाए, तो उस केस में पूरे सौदे में क्या होगा, हानि होगा। और हानि प्रतिशत कितना होगा, एक को एक्स प्रतिशत लाभ पे बेचा जा रहा था और एक को एक्स प्रतिशत हानि पे बेचा जा रहा था, तो वहां हानि प्रतिशत कितना हो जाएगा, हानि प्रतिशत हो जाएगा एक्स स्क्वायर बटा हंड्रेड। हानि प्रतिशत कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बटा हंड्रेड। अब देखिए इस क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ है, विक्रय मूल्य दोनों का बराबर दिया हुआ है, विक्रय मूल्य बराबर दिया हुआ है, तो इस पूरे सौदे में क्या होगा, हानि होगा। इस पूरे सौदे में हानि होगा और हानि कितना हो जाएगा, इस पूरे सौदे में हानि हो जाएगा और हानि कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बटा हंड्रेड। अब देखिए यहाँ एक्स हमारा क्या है, यानी एक को पंद्रह प्रतिशत लाभ पे बेच रहा है और एक को जो है पंद्रह प्रतिशत हानि पे बेच रहा है, यानी एक्स का वैल्यू क्या है पंद्रह, यानी पंद्रह का स्क्वायर हम करेंगे, पंद्रह का स्क्वायर बटा सौ करेंगे। पंद्रह का स्क्वायर कितना होता है, पंद्रह का स्क्वायर हो जाता है दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस बटा सौ, 225 में अगर हम 100 से भाग देंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, 2.25%, यानी उसे जो है पूरे सौदे में 2.25% का हानि हो जाएगा। अब देखिए यहाँ तो हमें दिया हुआ था कि एक को जो है 15% लाभ पे बेच रहा है और एक को जो है 15% हानि पे बेच रहा है। अगर हमें ये दिया होता कि एक को जो है 15% लाभ पे बेच रहा है और एक को 10% हानि पे बेच रहा है, तब क्या हम इस फार्मूला को यूज करते? नहीं, इस फार्मूला को हम यूज नहीं करते। तब जाके हम उस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, पहले हम क्या करते हैं, परसेंटेज को फ्रैक्शन में चेंज करते हैं और वहां से हम क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का रेशियो लेते हैं और वहां से दोनों का, दोनों वस्तु का हम क्या करते हैं, अगर हमें क्रय मूल्य दिया होता कि बराबर है क्वेश्चन में तो हम क्रय मूल्य को बराबर करते हैं, अगर हमें क्वेश्चन में दिया होता कि विक्रय मूल्य बराबर है तो हम विक्रय मूल्य को बराबर करते हैं और वहां से जाके हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। चलिए इस क्वेश्चन का हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, 2.25% निकल के आ गया, हानि होगा पूरे सौदे में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया कोई धन साधारण ब्याज की दर पर छह वर्षों में दोगुना हो जाता है तो यह अपने चार गुना कितने वर्षों में होगा। तो देखिए हम क्या करते हैं, हम कुछ धन को मान लेते हैं, धनराशि को हम कुछ मान लेते हैं। देखिए हमने मान लिया कि धनराशि हमारी सौ रुपया है, हमने मान लिया कि धनराशि हमारी सौ रुपया है, तो छह वर्ष में, छह वर्ष में धनराशि जो है स्वयं की दुगुना हो जा रही है, यानी धनराशि कितना हो जाएगी, दो सौ रुपया हो जाएगी। धनराशि कितना हो जाएगी, दो सौ रुपया। अब देखिए प्रिंसिपल हमारा क्या है, सौ रुपया है और अमाउंट कितना है, दो सौ रुपया है, यानी यहाँ एसआई कितना मिला, यहाँ एसआई कितना मिला, सौ रुपया का एसआई मिला, यहाँ एसआई कितना मिला, सौ रुपया का एसआई मिला। अब देखिए हमसे क्या पूछ रहा है, हमसे पूछ रहा है कि वही धनराशि, वही धनराशि कितने वर्षों में स्वयं की चार गुनी हो जाएगी। चार गुनी यानी चार सौ रुपया हो जाएगी, यानी चार सौ रुपया। यहाँ हमारा प्रिंसिपल क्या हो गया, सौ रुपया और अमाउंट कितना हो गया, चार सौ रुपया, यानी यहाँ एसआई कितना हो जाएगा, यहाँ एसआई हो जाएगा तीन सौ रुपया। अब देखिए साधारण ब्याज में क्या होता है, प्रत्येक साल ब्याज क्या मिलता है, बराबर मिलता है। अब देखिए छह वर्ष में सौ रुपए का ब्याज मिल रहा है तो तीन सौ रुपए का ब्याज कितने वर्ष में मिलेगा, यानी ब्याज क्या है, तीन गुना है, तो समय भी हमारा क्या लग जाएगा, तीन गुना समय लग जाएगा, यानी यहां से हमारा समय क्या निकल के आ गया, अठारह वर्ष। अठारह वर्ष में वह राशि जो है स्वयं की चार गुना हो जाएगी। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, अठारह वर्ष। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है, यदि दो हजार रुपया पांच प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज के दर से कोई साहूकार कर्ज देता है तो दो वर्ष के बाद उसे कुल कितनी राशि प्राप्त होगी। हमें क्या निकालना है, अमाउंट निकालना है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में प्रिंसिपल दिया हुआ है। प्रिंसिपल हमें कितना दिया हुआ है, दो हजार रुपया दिया हुआ है। प्रिंसिपल हमें दो हजार रुपया दिया हुआ है और हमें क्या दिया हुआ है, रेट दिया हुआ है। रेट हमें कितना दिया हुआ है, पाँच प्रतिशत दिया हुआ है और हमें टाइम दिया हुआ है, हमें टाइम कितना दिया हुआ है, दो वर्ष दिया हुआ है। और हमें क्या निकालना है, हमें अमाउंट निकालना है, हमें जो है अमाउंट निकालना है। तो हम सबसे पहले दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज निकाल लेते हैं। हम सबसे पहले दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज निकाल लेते हैं।
अब देखिए हम इस 2000 का अगर पाँच प्रतिशत के दर से अगर पहले साल ब्याज काउंट करेंगे तो कितना हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा हमारा सौ रुपया। पहले साल हमें ब्याज कितना मिल जाएगा प्रिंसिपल पे सौ रुपया। दूसरे साल हमें प्रिंसिपल पे सौ रुपया ब्याज मिल जाएगा, प्लस का हमें क्या मिलेगा, हम चक्रवृद्धि ब्याज काउंट कर रहे हैं तो जो हमें पहले साल ब्याज मिला है उस ब्याज का भी हमें ब्याज मिलेगा। यानी अगर हम सौ का पाँच प्रतिशत निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। यानी यहाँ हमारा सी आई टोटल कितना हो जाएगा, यहाँ हमारा सी आई हो जाएगा दो सौ पाँच रुपया। सी आई कितना हो जाएगा दो सौ पाँच रुपया। और हमें क्या निकालना है, अमाउंट निकालना है। तो हम इस सी आई को प्रिंसिपल में ऐड करेंगे, यानी यहाँ से हमारा अमाउंट कितना हो जाएगा, हम दो हज़ार रुपया में अगर ऐड कर लेंगे दो सौ पाँच रुपया, यानी हमारा आंसर कितना हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा बाईस सौ पाँच रुपया। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, बाईस सौ पाँच रुपया निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है, एक छात्र ने जितने सवाल सही किए उसमें दोगुने गलत किए, अगर उसने कुल 45 सवाल का जवाब दिया तो बताओ उसने कितने गलत सवाल किए। हमें क्या करना है, गलत सवाल की संख्या निकालना है। तो देखिए हमें क्वेश्चन में दिया कि जितना सवाल सही कर रहा है उससे दोगुना जो है गलत कर रहा है। तो हमने मान लिया कि उसने एक सौ सवाल जो है सही किया, एक सौ सवाल सही किया तो गलत कितना करेगा, इसका दोगुना, यानी टू एक्स जो है गलत करेगा। हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा कि उसने जितना सवाल का जवाब दिया उस सवाल का हमारा संख्या निकल के आ जाएगा, जो हमें क्वेश्चन में क्या दिया है पैंतालीस दिया हुआ है। अब देखिए हम यहाँ से इसे ऐड करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा three x, three x equal to क्या हो जाएगा पैंतालीस। यहाँ से हमारा एक्स क्या निकल के आ जाएगा, हमारा एक्स निकल के आ जाएगा पंद्रह। अब देखिए हमने एक्स क्या मान के रखा था, सही सवाल का संख्या, तो सही सवाल का संख्या हमारा क्या निकल के आ गया पंद्रह निकल के आ गया। सही सवाल का संख्या पंद्रह निकल के आ गया। और हमसे क्या पूछ रहा है, गलत सवाल का संख्या पूछ रहा है। गलत सवाल का जो संख्या हो जाएगा, गलत गलत सवाल का संख्या क्या हो जाएगा, हम इस 45 में से 15 माइनस करेंगे, हमारा आंसर क्या निकल के आ जाएगा 30, यानी उसने 30 सवाल का आंसर जो है गलत दिया होगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है एक व्यक्ति एक रुपए में पांच पेन खरीद कर उन्हें एक रुपए में चार के हिसाब से बेच देता है, उसके द्वारा प्राप्त लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। हमें क्या निकालना है, लाभ प्रतिशत निकालना है। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, वस्तु की संख्या को बराबर करेंगे। हम ये मान के चलेंगे कि जितना वस्तु हम खरीदे थे उतना ही वस्तु हम बेच रहे हैं। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, वस्तु का संख्या बराबर करेंगे। अब देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में सीपी दिया हुआ है, क्या हमें जो है सीपी दिया हुआ है कि वह एक रुपया में, हमें सीपी क्या दिया हुआ है कि एक रुपया में वह पांच पेन खरीद रहा है, एक रुपया में पांच पेन खरीद रहा है। और हमें एसपी क्या दिया हुआ है, हमें एसपी दिया हुआ है, एसपी हमें क्या दिया हुआ है, एसपी दिया हुआ है कि एक रुपया में वह चार पेन बेच रहा है।
एक रुपये में चार पेन बेच रहा है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, वस्तु की संख्या को बराबर करेंगे। देखिए हम वस्तु की संख्या को बराबर करने के लिए हम क्या करेंगे, इस पाँच और चार को बराबर करने के लिए हम क्या करेंगे, ऊपर हम चार से गुणा कर लेंगे और नीचे हम पाँच से गुणा करेंगे। हम इस साइड अगर चार से गुणा करेंगे तो हमें इस साइड भी चार से गुणा करना पड़ेगा, और इस साइड अगर हम पाँच से गुणा कर रहे हैं तो हमें इस साइड भी पाँच से गुणा करना पड़ेगा। अब देखिए, अब यहाँ से क्या हो गया, वस्तु का सीपी, वस्तु का सीपी क्या हो जाएगा, वस्तु का सीपी हो जाएगा चार रुपया, चार रुपया, और वस्तु कितना हो जाएगा, बीस वस्तु, और वस्तु का एसपी क्या हो जाएगा, वस्तु का एसपी हो जाएगा पाँच रुपया, पाँच रुपया, और यहाँ भी वस्तु का संख्या क्या हो गया, बीस। अब देखिए बीस वस्तु जो है चार रुपया में खरीद कर और बीस वस्तु को पाँच रुपए में बेच रहा है, यानी यहाँ लाभ कितना हो रहा है, एक रुपये का लाभ हो रहा है। यहाँ जो है लाभ उसे कितना हो रहा है, वहाँ यहाँ जो है उसे लाभ जो है कितना हो रहा है, एक रुपये का लाभ हो रहा है। एक रुपये का लाभ हो रहा है कितने पे, चार रुपया पे गुने सौ करेंगे, यहाँ से हमारा लाभ प्रतिशत निकल के आ जाएगा। हम इसे चार से काटेंगे ये पच्चीस बार में जाएगा, यानी यहाँ से हमारा लाभ प्रतिशत क्या निकल के आ गया, पच्चीस प्रतिशत निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए एक हमारा सिंप्लीफिकेशन दिया हुआ है, हम इसे सॉल्व करते हैं। देखिए हम सबसे पहले इसमें क्या करेंगे, हम सबसे पहले इस रूट छत्तीस को हम सॉल्व करेंगे। देखिए रूट से बाहर जब छत्तीस आएगा तो ये क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, और छः को हम उन्नीस में ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा हमारा पच्चीस, और जब पच्चीस रूट से बाहर आएगा तो हमारा क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। यानी हम यहाँ से इसे लिख सकते हैं, हम इसे लिख सकते हैं रूट अंडर छप्पन प्लस रूट अंडर एक सौ पचासी, पचासी प्लस अट्ठासी गुने पाँच हम लिख सकते हैं इसे। अब देखिए हम अट्ठासी में अगर हम पाँच से गुना करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा चार सौ चालीस। चार सौ चालीस में अगर हम एक सौ पचासी ऐड करेंगे, चार सौ चालीस में अगर हम एक सौ पचासी ऐड करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, छः सौ पच्चीस। ये हमारा कितना हो जाएगा, छः सौ पच्चीस। यानी हम इसे लिख सकते हैं रूट अंडर छप्पन प्लस रूट अंडर ये कितना हो जाएगा, छः सौ पच्चीस। अब देखिए छः सौ पच्चीस रूट से बाहर आएगा तो ये हमारा क्या हो जाएगा, पच्चीस। यानी हम यहाँ से इसे लिख सकते हैं छप्पन प्लस पच्चीस। अब देखिए छप्पन में अगर हम पच्चीस ऐड करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा इक्यासी। ये कितना हो जाएगा, इक्यासी। इक्यासी जब रूट से बाहर आएगा तो हमारा क्या हो जाएगा, नौ। यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, नौ निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर क्लास अच्छा लगे तो क्लास को लाइक करिएगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और क्लास को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए बाय बाय।